हम्म।
गोरखपुर आज से कुछ साल पहले जैसा था, अब देख लिए तो आप रोड पहचानना मुश्किल हो गए हैं, चीज़ें कंस्ट्रक्शंस और जहाँ लोग मतलब जाने के लिए छः बजे के बाद सोचते थे, वहाँ आदमी बारह बजे एक बजे जा रहा है, तो डेवलपमेंट तो हुई। सबसे ज़्यादा जो मैं मेरा फेवरेट है वो है पानी पूरी। I love pani puri.
पानी पूरी तो यहाँ
वल्गैरिटी को लेके मैं हमेशा बोलती हूँ कि वो चीज़ें रुक जानी चाहिए, कम बंद होनी चाहिए, हो जानी चाहिए, क्योंकि कहीं ना कहीं जो चीज़ें आप अपने घर वालों के साथ नहीं देख सकते, घर वाले छोड़ो, आप खुद अकेले में भी नहीं सुन सकते हो, तो बंद हो जाना चाहिए ये इमीडिएटली, जितनी जल्दी बंद हो जाना चाहिए।
हम्म। हम्म।
तो क्या लगता है पटा लोगे? पटना की लड़की पटेगी नहीं, दिल्ली के दिल बेटा देगी नहीं, आरा की लड़की आर पार कर देगी, दिलवा पे धाए धाए वार कर देगी, छपरा की लड़की तो फाड़ डालेगी, भले ही जवानी अचार डालेगी। समझे क्या लगता है पटा लोगे?
<laughs>
<laughs>
हाय फ्रेंड्स, मैं हूं आपके साथ नम्रता। हेलो कौन हम बोल रहे हैं, नहीं जानती नहीं जानती, ये गाना आपने जरूर सुना होगा। इसमें एक बहुत प्यारी सी क्यूट सी लड़की को आपने देखा होगा और उसकी आवाज के आप भी दीवाने हुए होंगे। sneh upadhya की हम बात कर रहे हैं जो हमारे साथ आज स्टूडियो में मौजूद हैं। बहुत बहुत स्वागत है आपका।
बहुत बहुत धन्यवाद।
ये बताइए कैसी हैं आप?
एकदम बढ़िया, आप कैसी हैं?
मैं ठीक हूँ। अच्छा ये बताइए, इस वाले गाने की तो हम चर्चा आगे करेंगे क्योंकि ये तो फेमस हो गया, इससे तो मतलब धमाल मचा दिया।
<laughs>
एक नया गाना आया आपका, ऑडियंस से बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है, कैसा एक्सपीरियंस रहा और ये गाना आप तक पहुंचा कैसे?
हम्म। एक्चुअली वो पहले तो मैं बता दूं, वो बहुत ज़्यादा गलतफहमी है कि वो गाना मेरा है। वो गाना एक्चुअली मेरा है नहीं, वो गाना वायरल मेरे वजह से हुआ क्योंकि मैंने उस गाने पे एक्ट किया, वीडियो बना, रील बना के डाला, that's why वो गाना वायरल हो गया।
हम्म। हम्म।
और मोस्टली लोगों को लगता है कि वो गाना मैंने ही गाया है, तो मैं झूठ नहीं बोलूँगी, <laughs> किसी की क्रेडिट नहीं लूँगी मैं। वो गाने को खुशबू ने गाया है और मैंने उस पर एक्ट किया, रील किया और तब से वो गाना वायरल हो गया।
देखिए मजे की बात, अगर मैं उसको अभी यूट्यूब पे डालूं तो उस पर आप ही आप आएंगी, इसीलिए लोगों को लगता है।
हाँ एक्चुअली <laughs> हाँ जी।
अच्छा ये जो दूसरा गाना भी आपका आया है जो रिसेंटली ट्रेंड कर रहा है इस वक्त, मैं उस गाने की बात कर रही हूँ कि एक तो आप दो लाइन गा के सुना दीजिए, मैं कुछ रिवील नहीं करना चाह रही दर्शकों के सामने, आप ही गा दीजिए और फिर बताइए कैसा एक्सपीरियंस रहा आपका।
हम्म। वो गाना पूरा बिहारी टोन में है। क्या लगता है पटा लोगे? पटना की लड़की पटेगी नहीं, दिल्ली के दिल बेटा देगी नहीं, आरा की लड़की आर पार कर देगी, दिलवा पे धाए धाए वार कर देगी, छपरा की लड़की तो फाड़ डालेगी, भले ही जवानी अचार डालेगी। समझे क्या लगता है पटा लोगे?
<laughs>
<laughs>
अच्छा ये बताइए, बहुत कम उम्र मुझे आपकी लग रही है, मैं नहीं बताऊंगी क्योंकि लड़कियों की एज नहीं बताते।
एनीवेज, इतनी कम उम्र में इतना अच्छा ग्लैमर मिल गया है, फेम मिल गया है, नेम मिल गया है, सोचा था कभी ऐसा होगा?
अ, सोचा तो नहीं था लेकिन ख्वाब देखा था इस चीज़ का।
हम्म।
बचपन से ही मेरा एक ही अ, मोटो था, एक ही मेरा माइंडसेट था कि मुझे सिंगर बनना है और फ़िल्म इंडस्ट्री मतलब फ़िल्म लाइन में ही जाना है। चाहे वो कोई भी हो, एक्टिंग हो, सिंगिंग हो, मॉडलिंग हो, जो भी हो।
हम्म।
तो एक फ़िक्स था वो चीज़। अब ज़्यादा बड़ा होगा, नहीं होगा, चीज़ें होंगी, नहीं होंगी, मैं क्या ना मैं ज़्यादा चीज़ों को सोचती नहीं हूँ कि होगा, नहीं होगा।
हम्म।
मैं हमेशा पॉज़िटिव पॉज़िटिव रहती हूँ कि होगा, क्यों नहीं होगा, ज़रूर होगा।
हम्म। वो वैसे भी स्नेहा कहते हैं ना कि unplanned moments are better than planned moments, तो वही वाली चीज है शायद कि सोचती नहीं है आप और अच्छा होता चला जाता है।
या हाँ, हाँ।
अच्छा, रील्स का जमाना है, इंस्टाग्राम पर सब वायरल हो रहे हैं, तो आपको लगता है जो नए-नए गाने आते हैं बहुत जल्दी लोगों के बीच पहुंच जाते हैं सिर्फ इस रील्स की वजह से, फायदा किस तरह से देखती हैं?
हुँ। मैं फ़ायदा तो बोलूँगी लेकिन कहीं न कहीं ना एक मैं इस चीज़ को नेगेटिव मानती हूँ। मैं इसलिए नेगेटिव मानती हूँ क्योंकि अब क्या हो गया है ना, जब से टिकटॉक रील वाली चीज़ें आ गई ना, लोग उस पे डिपेंडेंट हो गए हैं और सिर्फ़ हुक पे ध्यान देते हैं कि मेरी हुक लाइन कैसे होगी कि रील पे वायरल हो जाएगी।
हम्म। हम्म।
भले आगे पीछे कुछ भी गाओ, भले सिंगिंग हो, नहीं हो, सिर्फ़ उनका मेन मोटो ये रहता है कि रील पे वायरल वायरल करना है। बट मैं ये चीज़ नहीं सोचती हूँ।
हम्म।
मैं कभी भी रील के हिसाब से चीज़ें नहीं वायरल कर अ, कंटेंट बनाती हूँ। कल को रील बंद हो जाएगा, उसके बाद क्या होगा? कहाँ लाइफ देखते हैं हम, सिंगिंग कहाँ देखते हैं? तो मैं इस चीज़ के थोड़ा-सा अगेंस्ट हूँ और सर इसको सपोर्ट उतना नहीं करती हूँ।
हम्म। अच्छा, एक सवाल मुझे और अभी दिमाग में आया, ये जो आजकल रिमिक्स का दौर चल रहा है, देखिए एक तो फायदा भी है क्योंकि जो आज की जनरेशन है वो पुराने गानों से इतनी रूबरू थी नहीं, लेकिन अब हो रही है।
हुँ। हाँ।
लेकिन फिर कुछ गानों की धज्जियां भी उड़ जाती हैं, फिर पुराने जो वेटरन सिंगर्स हैं वो आगे आकर इस पर नाराजगी जाहिर करते हैं। नेहा कक्कड़ भी कई बार ट्रोल हुई हैं, पर्टिकुलरली मैं किसी का नाम नहीं लूंगी।
हुँ।
आप रिमिक्स वर्जन को किस तरह से देखती हैं?
मैं इस चीज़ को नेगेटिव इसलिए नहीं देखती हूँ क्योंकि मैं खुद भी करती हूँ वो चीज़ें।
हम्म।
मैंने भी काफ़ी रिक्रिएट्स किए हैं, कवर्स किए हैं और डिपेंड करता है कि आप उसके साथ कितना ज़्यादा जस्टिस कर रहे हो, वो मैटर करता है।
हम्म।
चीज़ों को एक्सपेरिमेंट करना, जैसा कि आपने कहा कि आजकल के यूथ कनेक्ट नहीं होते हैं, तो वो चीज़ के लिए ज़रूरी है, उनको बताना ज़रूरी है। लेकिन कहीं न कहीं उसकी जो सोल है और उसकी जो वो मिठास है, स्वीटनेस है, उसको मद्दे र नज़र रखते हुए करना चाहिए उस चीज़ों को।
हम्म। अच्छा, जो बहुत सारे आपके फैंस हैं उनको ये लगता है कि आप प्रॉपर बिहार से हैं।
<laughs>
जहां तक मेरी आपसे बात हुई आप थोड़ा सा यूपी से हैं या फिर क्या है वो चीज बताइए कि कंफ्यूजन ना हो।
यूपी बिहार का बॉर्डर ही है। हम अ, बेसिकली मैं यूपी से हूँ, लेकिन वो भी बिहार का बॉर्डर है, बलिया, बागी बलिया से हूँ मैं।
हम्म। हम्म।
लेकिन क्योंकि मेरा जन्म बिहार में हुआ, समस्तीपुर में हुआ, मेरी पढ़ाई-लिखाई सब वहीं से हुई, तो इसलिए मैं अपने आप को बिहारी बताती हूँ।
तो अभी तो आप यूपी में बैठी हैं, ये बताइए योगी आदित्यनाथ के बारे में क्या सोचती हैं, कैसा काम कर रहे हैं?
<laughs> मैं पॉलिटिक्स पे कुछ बात नहीं करती हूँ।
अच्छा छोड़िए पॉलिटिक्स, एज अ गर्ल देखें, अभी आप यूपी में आई हुई हैं, कुछ लगा माहौल सा चेंज?
हाँ।
कभी पहले आई हैं या फर्स्ट टाइम आई हैं?
नहीं नहीं, आई हूँ, एकदम आई हूँ।
कभी लगा कि आज महसूस हुआ कि थोड़ा सा बदलाव आया है यूपी में या जैसे था चल रहा?
बिल्कुल बदलाव आया है। हर सिर्फ यूपी की बात नहीं करेंगे, हर जगह जहाँ पे भी है कहीं ना कहीं डेवलपमेंट हर जगह हो रही है।
हम्म।
चाहे आप यूपी ले लीजिए, चाहे गोरखपुर में बहुत बड़ा एग्जांपल दूँ तो गोरखपुर आज से कुछ साल पहले जैसा था, अब देख लिए तो आप रोड पहचानना मुश्किल हो गए हैं, चीज़ें कंस्ट्रक्शंस और जहाँ लोग मतलब जाने के लिए छः बजे के बाद सोचते थे, वहाँ आदमी बारह बजे एक बजे जा रहा है, तो डेवलपमेंट तो हुई है।
हम्म हम्म। अच्छा ये बताइए, भोजपुरी इंडस्ट्री वैसे तो बहुत सारे सुपरहिट गाने आए हैं, पिक्चरें आई हैं, लेकिन एक फैक्टर ये भी है कि कई बार ट्रोल किया जाता है इंडस्ट्री को कि अश्लीलता फैलाई जाती है।
हम्म।
हालांकि अब तो बहुत ये सारी चीजें कम हो गई हैं, लेकिन पुराने दौर में हमने देखा है, उसे किस तरह से देखती है? मतलब मेरा सवाल बेसिकली ये है कि दीपिका पादुकोण ऑरेंज पहन ले तो भगवा का अपमान हो गया, और रवि किशन की एक्ट्रेस बारिश में भीगती हुई ऑरेंज कलर की साड़ी पहने तो ये थोड़ा हिपोक्रेसी नहीं है?
हाँ। नहीं, मैं उस मैटर पे कुछ नहीं बोलूँगी कौन किसकी हीरोइन क्या, मैं वो मैंने बोला ना, मैं पॉलिटिकली कोई भी चीज़ पे जवाब नहीं देती क्योंकि मुझे इंटरेस्ट नहीं है।
हम्म।
वल्गैरिटी को लेके मैं हमेशा बोलती हूँ कि वो चीज़ें रुक जानी चाहिए, कम बंद होनी चाहिए, हो जानी चाहिए, क्योंकि कहीं ना कहीं जो चीज़ें आप अपने घर वालों के साथ नहीं देख सकते, घर वाले छोड़ो, आप खुद अकेले में भी नहीं सुन सकते हो, नहीं देख सकते हो।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो जो चीज़ें आप नहीं कर सकते हो उसको फिर जब खुद नहीं कर सकते हो सकते हो तो आप ये कैसे सोच सकते हो कि सामने वाला भी करेगा, सबकी फैमिली है। तो बंद हो जाना चाहिए ये इमीडिएटली, जितनी जल्दी बंद हो जाना चाहिए, क्योंकि ऑलरेडी बहुत ज़्यादा भोजपुरी इंडस्ट्री बदनाम हो गई है। आजकल लोग भोजपुरी इंडस्ट्री को ऐसा लगता है गाली पड़ रही है हमें, ऐसी चीज़ें।
हम्म। हम्म।
तो सारी इंडस्ट्री में चीज़ें हो रही हैं, डेवलपमेंट हो रहा है, आज सब लोग अपनी इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं, तो अच्छा काम करते हैं, तो ताकि हमारी भी इंडस्ट्री काफ़ी आगे बढ़े।
आगे तो खैर बढ़ ही चुकी है और आप जैसे सिंगर से आगे आ रहे हैं, बढ़ेगी।
हाँ।
ये बताइए किस फीमेल सिंगर, किस फीमेल एक्ट्रेस को आप आवाज देना चाहती हैं?
बॉलीवुड में?
हाँ, बॉलीवुड में।
आ, सी मैं ऐसा कभी सोची नहीं हूँ, लेकिन मेरी फेवरेट सोनाक्षी सिन्हा है। मैं मैं मतलब लाइक मैं फ़ैन हूँ सोनाक्षी सिन्हा की, तो यस उनको उनकी आवाज़ बनना चाहूँगी मैं।
हम्म। आ, सोनाक्षी सिन्हा में ऐसी क्या खासियत है कि आपने आलिया भट्ट और सबको पीछे छोड़ दिया?
नहीं, मुझे सोनाक्षी सिन्हा का जो पर्सनालिटी है और सबसे बड़ी बात है कि वो बिहारी है।
अच्छा, हाँ, सबसे बड़ी बात वो बिहारी है।
<laughs> वो है, और जो उनकी पर्सनालिटी है तो मुझे बहुत पसंद है। और सिंप्लिसिटी कभी मतलब आज तक मैंने किसी ऐसी चीज़ में उनको नहीं देखा जिस तरीके से बाकी थे, चाहे उन जितने भी मूवीज़ उन्होंने की है, काफ़ी अच्छी मूवीज़ की हैं, तो इस वजह से।
हम्म। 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 अच्छा स्नेह, आप मेरे साथ बैठी हैं और इतनी देर से मैंने कोई एक गाना नहीं गवाया, मतलब आप मुझे डांट पड़वाएंगी दर्शकों से। कोई आपका पसंदीदा गाना आपका हो या किसी भी सिंगर का हो जो आपको बहुत पसंद हो?
मेरा गाना भी आ, कुछ दिन पहले ही लॉन्च हुआ है, वो मैं गाती हूँ।
हम्म।
सैड सॉन्ग है जो लोग मुझे सुनना पसंद करते हैं ज़्यादा वो। जैसी हरकत की उम्मीद थी तूने वैसा किया, बेवफाई ही मकसद तेरी चलो पूरा किया।
जैसी हरकत की उम्मीद थी तूने वैसा किया, बेवफाई ही मकसद तेरी चलो पूरा किया। रुख से पर्दा हटा, झूठा चेहरा देखा, तूने खुद को है साबित किया। खुदा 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 तेरा शुक्रिया, खुदा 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 तेरा शुक्रिया।
वेरी वेरी ब्यूटीफुल और थैंक यू हमारे दर्शकों के लिए गाना गाने के लिए।
Thank you.
ये गाना आप तक आया कैसे?
अ, ये गाना मैं अ, मुझे क्योंकि एक्चुअली मेरा जो है ना अ, लोग जो हिंदी हिंदी गाने मेरे सुनना चाहते हैं, वो लोग एक मेरे सैड सॉन्ग्स और रोमांटिक सॉन्ग्स ही ज़्यादा सुनना चाहते हैं। तो मैं वैसे गानों की चुना मतलब सिलेक्शन करती रहती हूँ कि लोग किसको पसंद करेंगे। तो बहुत सारे गाने आते हैं, उसमें से एक गाना ये था जो मैंने सेलेक्ट किया क्योंकि काफ़ी मुझे कनेक्ट कर रहा था और इसके लिरिक्स बहुत कैची थे, तो इसकी वजह से।
हम्म। तो अच्छी आवाज़ तो भगवान ने आपको दी ही है, खूबसूरती बेमिसाल है, एक्टिंग करते हुए देखेंगे कभी आपको?
हम्म। <laughs> बिल्कुल देखेंगे।
मन है आपका?
अ, मन तो है अ, अच्छी अ, मतलब मूवी या सीरीज़ के लिए बातचीत चल रही है, जब फाइनल हो जाएगा तो वो भी बता देंगे।
तो और किसी प्रोजेक्ट के बारे में अगर रिवील करना चाहें फैंस के लिए?
अ, अभी कुछ नहीं, जब तक मैं क्या ना जब तक चीज़ें हो नहीं जाती हैं पूरी तरीके से मैं उसको अ, अपने तक ही रखना चाहती हूँ।
हम्म।
जब आएगा तो फिर मैं ज़रूर बताऊँगी।
अच्छा, बिहार से आप आती हैं, बिहार में बहुत सारी चीज़ें फेमस हैं, खाने की बात कर लेते हैं, सबसे ज़्यादा आपको क्या पसंद है?
सी अ, मैं मैं मतलब बहुत फूडी नहीं हूँ, मुझे खाने अ, में एक्सपेरिमेंट्स करने पसंद नहीं है। मुझे जो खाना है वही खाना है।
हम्म।
लाइक like, अगर मैं कहीं भी मैं ताज में भी जाके बैठी हूँ तो मुझे खिचड़ी खाना है तो खिचड़ी ही खाना है। Like I love khichdi, I love मतलब जो घर के खाने होते हैं ना, होममेड फूड जितने होते हैं वो मुझे पसंद है।
hmm.
एंड बाहर मुझे कुछ भी सबसे ज़्यादा जो मैं मेरा फेवरेट है वो है पानी पूरी। I love pani puri.
पानी पूरी, तो यहाँ से भी खा के जाइएगा, बहुत टेस्टी है।
मैं हाँ, मैंने खाया। <laughs> मैं पानी पूरी हर जगह का ट्राई करती हूँ, हर जगह जहाँ जाती हूँ मैं वहाँ का खा के ट्राई करती हूँ कि कैसा है।
हम्म। बेस्ट कौन सा लगा?
ऑफ कोर्स अपना बिहार।
अपना बिहार। अच्छा, अ, कौन सा एक्टर आपका फेवरेट है बॉलीवुड में?
अक्षय कुमार एंड सलमान खान।
दोनों। सलमान खान को तो धमकी मिली है अभी, पढ़ी वो खबर?
नहीं। हाँ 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 पता है।
लॉरेंस बिश्नोई। अच्छा, अ, ये आपको नहीं लगता कि जैसे एक आम लड़की है या आम कोई आदमी घूम रहा है ठीक है, लेकिन उसके बाद जब वो स्टार बन जाए तो ये कॉन्सिक्वेंसेस भी होते हैं फिर
हम्म। हाँ, थोड़ा चीज़ें आपको इफ़ेक्ट करती हैं बहुत ज़्यादा आपको।
इफेक्ट करती है। कोई फैन मोमेंट आपके साथ हुआ है कभी ऐसा?
बहुत बार होते रहता है। आजकल घर का एड्रेस पता चल गया है बिहार में, घर पे पहुँच जाते हैं तो मुझे बोलना पड़ता है कभी-कभी कि बोल दो मैं घर पे नहीं हूँ।
हम्म। हम्म।
और सबसे ख़ास बात ये है ना कि लड़कियों की गज़ब क्रेज है। मुझे फ़ोन इतने फ़ोन्स आते हैं लड़कियों के, नहीं मुझे स्नेह मैम से बात करना है, स्नेह मैम से बात करना है। तो अभी कुछ क्या है ना, ज़्यादा कुछ बोल भी नहीं सकते उनको, क्योंकि उनकी वजह से ही हमें तो उनको निराश भी नहीं कर सकते, तो होते रहता है ऐसे।
हम्म। हम्म।
अभी मैं दिल्ली लास्ट टाइम आई थी तो एक बंदा उनको पता चला था उस दिन, तो वो दिल्ली एयरपोर्ट पे वेट कर रहा था मेरा काफ़ी सुबह से, तो वो सारी चीज़ें तो मैंने उसको आराम से उठ के 10-15 मिनट बात किया, मैंने उसको टाइम दिया, फिर मैं वहाँ से निकली।
हम्म। अच्छा रियलिटी शोज़ का ज़माना है, हम देखते हैं बिग बॉस आ रहा है, खतरों के खिलाड़ी आ रहा है, लॉकअप आ रहा है, तो ये जो सारे शोज़ होते हैं इसमें सेलिब्रिटीज़ हर इंडस्ट्री के आ रहे हैं, कभी आपको किसी रियलिटी शो में जाते हुए देख सकते हैं? मन है आपका?
देखिए, मन तो मेरा बहुत है like Bigg Boss, I love Kapil Sharma show, अगर कभी भी आता है बुलावा तो अपॉर्चुनिटी होती है तो मैं बिल्कुल नहीं छोड़ूंगी।
hmm. हम्म। हम्म।
बिग बॉस में जाना तो एक सब, ऐसा कोई इंसान नहीं है जो ये बोले मुझे बिग बॉस में नहीं जाना है, ऐसा तो हो ही नहीं सकता, बिल्कुल जाना है।
हम्म।
जब कभी भी अपॉर्चुनिटी मिलेगी मुझे अपने इंडस्ट्री को रिप्रेजेंट करने की, बिल्कुल जाऊंगी।
अच्छा एक ट्रेंड चल रहा है पिछले कुछ दिनों से, बॉयकॉट बॉलीवुड, इसमें स्टार्स का भी बॉयकॉट हो रहा है, कई बार सिंगर्स का भी हम देख रहे हैं, हालांकि अब तो ये काफी हद तक थम गया है, लेकिन सुशांत सिंह राजपूत के जाने के बाद बहुत हुआ।
हम्म।
उसके बाद साउथ इंडस्ट्री ने ओवरलैप कर लिया, ये भी देखा गया। पूरे सिनेरियो को आप किस तरह से देखती हैं? सही था, नहीं था, कला कहीं पे रुकी, नहीं रुकी?
कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है, मैं ये बताऊंगी, चीज़ें आदमी कर देती है, लेकिन आप ये देखो उसका फाइनल रिजल्ट निकल के क्या आता है।
हम्म।
आप ईजिली बाइकआउट ये बाइकआउट वो, बाइकआउट वो कर देते हैं, लेकिन क्या रिजल्ट होता है एट लास्ट? वो चीज़ें बाइकआउट होती नहीं है।
हम्म।
वो चीज़ें, जो चीज़ें कंटिन्यू चलती रहती हैं, वो कुछ दिन के लिए वो कंट्रोवर्सी होती है, चीज़ें होती हैं, लेकिन जो जिस जगह पे वो अपने जगह पे ही रहता है, उसको कोई हिला नहीं पाता है। और करना भी नहीं चाहिए, क्योंकि सबकी अपनी लाइफ है, सबका अपना इंडस्ट्री है, सबकी अपनी चीज़ें हैं, तो किसी भी, अ, किसी के चीज़ों पे उंगली नहीं उठानी चाहिए।
ये आपने वही वाली बात कह दी कि पठान का दुनिया भर का विरोध हुआ और उसके बाद देखिए कितनी चली दौड़ी, एकदम बढ़िया दौड़ी।
चली, कितनी चली, तो वही है।
अच्छा तो आ, मुझे ये बताइए कौन सी फिल्म ऐसी है जो स्नेह को इतनी पसंद है कि वो पचास बार देख सकती है? होता है ना टीवी पे कोई फिल्म आ जाए यार ये रुक जाओ मुझे देखनी है, है ऐसा कुछ?
बहुत सारी मूवी, मैं ज़्यादा टीवी नहीं देखती हूँ लिटरली, मतलब फ्रैंकली स्पीकिंग मैं टीवीज़ मूवीज़ में बहुत रेयर देखती हूँ, बहुत कम।
हम्म।
मैंने सबसे ज़्यादा बार कोई मूवी देखी होगी तो मैंने सूर्यवंशी देखी होगी।
सूर्यवंशी या वंशम?
<laughs> सूर्यवंशम, सूर्यवंशम सौ बार आ चुकी है।
वही, वो जो सौ बार आ चुकी है।
और वो अच्छा, वो ऐसा ना देखने में इंटरेस्ट भी आता है, आप कितनी बार भी देख लो। दो तीन मूवीज हैं, सूर्यवंशम, नायक, ये सारी।
तो ये बताइए गलत हुआ ना जहरीली खीर खिला दी थी, गलत हुआ ना?
हाँ। <laughs> एक्चुअली जहरीली खीर।
अच्छा नायक भी देखी आपने?
नायक, यस, मुझे वो बहुत इंटरेस्टिंग लगता है नायक।
हम्म। वो एक दिन का मुख्यमंत्री।
हाँ वो,
हाँ कुछ एक ऐसी पिक्चरें हैं जो मतलब आप कभी भी देख सकते हैं।
हाँ DDLG हो गया, हम आपके हैं कौन हो गया, ये सारी एवरग्रीन पिक्चर हैं तो हमेशा देखते हैं।
अच्छा कौन सा फेवरेट सिंगर है आपका?
अरिजीत सिंह।
कोई गाना सुनाइए अपनी आवाज में उनका।
अरिजीत सिंह का गाना, बहुत सारे गाने हैं ऐसे सडनली याद नहीं आती है चीज़ें।
हम्म।
हम्म,
या आपका फेवरेट कोई गाना हो जो आप दर्शकों को सुनाना चाहें?
मैं खुद का ही गाना गाती हूँ, दूसरे का गाना गाने से बेटर है।
हाँ।
<laughs> मेरा एक फेवरेट गाना है। हम्म, जब से मिले हो तुम मुझको सारा जहाँ मिल गया, तुमको पाके ऐसा लगा भटके को रास्ता मिल गया। तेरे बिन अब जीना नहीं, तेरे बिन लागे ना जी मेरा कहीं, मेरा कहीं। जब से मिले हो तुम मुझको सारा जहाँ मिल गया।
वेरी नाइस, बहुत ही खूबसूरत आवाज़ है आपकी। हालांकि मैं कोई पहली नहीं हूँ जो आपको ये बात कह रही होंगी, लेकिन मुझे लगा मुझे कहना चाहिए।
Thank you.
अपकमिंग प्रोजेक्ट्स के बारे में तो आप रिवील नहीं करेंगी, कोई एकदम नेक्स्ट प्रोजेक्ट हो जो बताना चाहें किसी में?
नहीं, बहुत सारे प्रोजेक्ट्स हैं मेरे चैनल, जो मेरा official channel sneh upadhya official है, स्नेहूस फैमिली, लोग मुझे, लोगों ने एक नाम दिया हुआ है स्नेहू मुझे, तो स्नेहूस फैमिली मेरी धीरे धीरे बढ़ती जा रही है, थ्री मिलियन फॉलोअर होने वाले हैं, तो उस पर सारे प्रोजेक्ट्स अभी आते रहेंगे।
हम्म। हम्म, हम्म।
रिसेंटली मैंने अभी एक sneh upadhya एंटरटेनमेंट, क्योंकि भोजपुरी अपनी लैंग्वेज है और अच्छा काम भोजपुरी में करना, तो sneh upadhya एंटरटेनमेंट के नाम से मैंने एक चैनल लॉन्च किया है, उस पर भी कंटिन्यू गाना आने वाला है। और साथ ही साथ टी सीरीज़ रीजनल पे काफ़ी अच्छे लेवल पे गाने आने वाले हैं।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए और उम्मीद करते हैं कि बहुत उज्जवल भविष्य हो आपका, नए-नए गाने हमें सुनने को मिले और आपको हम देख भी पाए किसी बड़ी फिल्म में उसका पार्ट बनते हुए।
<laughs> Thank you. हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
भाई मेरी तो बहुत सारी शुभकामनाएं हैं।
<laughs> Thank you, thank you, thank you.
बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। Thank you so much.